बहुत दिनों पहले गरीब गाँव नाम का एक गाँव हुआ करता था। उस गाँव में सारे गरीब लोग ही रहा करते थे। गरीबी तो उन लोगों की नस नस में बहती थी। वो सब पुरखों से गरीब थे। गाँव के ज़्यादातर लोग खेती बाड़ी करते थे और उसी से उन लोगों का घर चलता था। कुछ लोग मजदूरी भी करते थे। आसपास के गाँव वाले गरीब गाँव के लोगों को बहुत नीच नज़र से देखते थे। कभी किसी को कोई काम के लिए गरीब गाँव आना भी पड़ता था तो वो झिझकते थे।
अरे है बबुआ, कहाँ जा रहा है सुबह सुबह?
गरीब गाँव जा रहा हूँ चाचा।
छी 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 छी, सुबह सुबह उस मनहूस जगह पे क्यों जा रहा है?
घर के बाहर गंदगी हो गई है चाचा। वहाँ से किसी आदमी को लाके गंदगी साफ़ करवाना है।
अच्छा ठीक है, लेकिन वहाँ किसी को छूना मत। गरीब है सब के सब, पता नहीं कहाँ कहाँ भटकते हैं और क्या खाते हैं।
नहीं नहीं चाचा, आप चिंता मत कीजिए। मैं हाथ और नाक ढक कर ही जाऊँगा वहाँ।
इसी तरह गरीब गाँव के लोगों का अपमान किया जाता था। उस गाँव के बेचारे गरीब लोग चुपचाप अपमान सहते थे, लेकिन वो कहते हैं ना, सबका टाइम आता है। गरीब गाँव में एक नई जनरेशन आ गई। बिट्टू, मधु, रघु, रतन और गुड़िया, ये पाँचों बच्चे रोज़मर्रा की गरीबी से परेशान हो गए।
क्या फालतू जगह है ये? ठीक से ना खाने को मिलता है और ना ही कुछ ढंग का पहनने का।
हाँ हाँ सही कहा बिट्टू, मैं भी परेशान हो गई हूँ।
हमें और गरीब नहीं रहना है।
लेकिन गरीबी चीज़ ही ऐसी है, आसानी से जाती ही नहीं। बिट्टू ने अपने पिता से कहा।
बाबा, हम गरीब क्यों हैं? हम अमीर नहीं हो सकते क्या?
बेटा, अमीर होने के लिए पढ़ाई लिखाई करनी पड़ती है। हम जैसे गरीब लोगों के पास पढ़ाई लिखाई करने का वक्त कहाँ है?
वक्त निकालना पड़ेगा बाबा, मुझे और गरीब नहीं रहना है। मैं पूरे गाँव के लोगों को गरीबी से मुक्ति दिलाना चाहता हूँ।
ये सुनकर उसके पिता हंसने लगे और धीरे धीरे उन पाँचों बच्चों पर पूरा गाँव हंसने लगा।
दो वक्त खाना मिल जाए यही बहुत है। पढ़ाई वढ़ाई करके क्या होगा? फालतू की चीज़ है ये।
लेकिन बिट्टू और बाकी चार बच्चों ने किसी की बातों पर ध्यान नहीं दिया। वो सब पास के गाँव में स्कूल में भर्ती होने के लिए चले गए।
सर, हम पाँचों को स्कूल में भर्ती होना है, पढ़ाई करनी है।
बहुत अच्छी बात है। लाओ, दस हज़ार।
दस हज़ार, इतना पैसा तो नहीं है हमारे पास।
एक जन का दस हज़ार तुम पांचों हो, इसका मतलब पचास हज़ार रुपए। जमा कर दो और कल से स्कूल आ जाओ।
पचास हज़ार रुपए, इतना सारा पैसा तो हमारे पूरे गाँव में किसी ने एक साथ नहीं देखा होगा।
अच्छा तुम लोग किस गाँव से आ रहे हो?
गरीब गाँव से सर।
क्या कहा? गरीब गाँव से? छी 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 छी, पूरा मूड खराब कर दिया। भाग यहाँ से।
टीचर ने उन लोगों को भगा दिया। लेकिन उसी स्कूल में एक टीचर पढ़ाती थी। उनका नाम अर्चना था। अर्चना मिस ये सब देखकर नाराज़ हो गई।
सर, आपने उन लोगों को भगा क्यों दिया?
आपको नहीं पता मैडम, वो बच्चे गरीब गाँव से हैं, वहाँ के लोग गंदे होते हैं।
तो क्या हुआ? गरीब है तो क्या पढ़ाई करने का हक नहीं है?
आप यहाँ नहीं हो ना, इसलिए आपको पता नहीं है, हम इन लोगों के मुँह नहीं लगते हैं।
लेकिन मैं वैसी नहीं हूँ। मैं गरीबों को पढ़ाना चाहती हूँ। मैं ये नौकरी छोड़ रही हूँ। अर्चना मैडम ने नौकरी छोड़ दी और वो स्कूल के बाहर चली गई। स्कूल के बाहर जाते ही अर्चना मिस ने देखा कि पाँच बच्चे उदास होकर बैठे हैं।
लगता है हम पढ़ाई लिखाई नहीं कर पाएँगे। यहाँ स्कूल में हमें भर्ती नहीं लेंगे ये लोग, और हमारे गाँव में तो स्कूल ही नहीं है।
तभी अर्चना मिस ने कहा, कोई बात नहीं, हम सभी मिलकर तुम्हारे गाँव में स्कूल बनाएँगे। सभी चौंक गए और पीछे मुड़कर देखा। अर्चना मिस वहीं पर खड़ी थी।
आप हमें पढ़ाएँगे मिस?
हाँ क्यों नहीं? मैं पढ़ाने के लिए टीचर बनी थी, सिर्फ़ पैसे कमाने के लिए नहीं। वाह मिस, अगर सभी की सोच आपकी तरह होती तो ये दुनिया ही बदल जाती। कोई बात नहीं, हम सभी मिलकर बदलेंगे दुनिया। चलो, मुझे तुम्हारे गाँव ले चलो। ये बोलकर अर्चना मिस ने बिट्टू का हाथ पकड़ लिया। बिट्टू को बहुत शर्म आई। उसे आदत नहीं थी। पहले दूसरे गाँव का कोई भी इंसान उन लोगों के पास भी नहीं आता था और आज अर्चना मिस ने उसका हाथ पकड़ा। वो पाँचों अर्चना मिस को लेकर गाँव गए। गाँव के सभी लोग ये देखकर हैरान हो गए। अर्चना मिस ने कहा, बिट्टू, यहाँ एक स्कूल बनाना है। कोई घर है जिसे हम स्कूल बना सके?
हाँ है ना मिस? गाँव के बीचों बीच एक पुराना मिट्टी का घर है, वो घर खाली पड़ा है।
ठीक है, मुझे ले चलो वहाँ। बिट्टू और बाकी चारों अर्चना मिस को लेकर उस घर के सामने गए। छोटा सा घर था और बहुत दिनों से खाली पड़ा हुआ था। वो घर जगह जगह से टूट चुका था। मेरे लिए ये काफ़ी है। मैं तुम लोगों को यहीं पढ़ाऊँगी और इसी घर में रहूँगी।
ठीक है मिस तो फिर हम लोग आपके खाने पीने का इंतज़ाम कर देंगे।
अच्छा तुम लोग खाने में क्या खाते हो? हम तो सिर्फ़ रोटी और प्याज खाते हैं, मिस। सिर्फ़ रोटी और प्याज?
हाँ मिस, हम गरीब हैं। खेती बाड़ी करने के लिए हमारे पास ज़्यादा ज़मीन भी नहीं है, लेकिन खेत में बहुत बड़े बड़े प्याज उगते हैं। हम वही बेचते हैं और वही खाते हैं।
ठीक है, मैं रोटी प्याज ही खा लूँगी।
तो फिर कल से हम यहाँ पढ़ने आ जाएँगे।
कल से क्यों? आज से क्यों नहीं? चलो, मैं तुम लोगों को अभी पढ़ाना चाहती हूँ। उस मिट्टी के घर के अंदर अर्चना मिस पाँचों बच्चों को पढ़ाने लगी। धीरे धीरे गाँव के बाकी बच्चे भी आने लगे। धीरे धीरे स्टूडेंट्स बढ़ने लगे और जगह की कमी हो गई और इतने में तेज बारिश भी आ गई। बारिश में मिट्टी का घर भीग गया और अंदर पानी आने लगा। अरे, यहाँ तो पानी ही पानी हो गया। अब हम नीचे बैठेंगे कैसे? वही तो हमारे पास खाने के पैसे नहीं है। हम डेस्क और कुर्सी कैसे बनवाएँगे? सभी का दिल टूट गया। वो सब बड़ी उम्मीद के साथ पढ़ाई करने के लिए आए थे। बिट्टू घर लौट गया। उसका चेहरा उतरा हुआ था। उसके बाबा ने पूछा,
क्या बात है बेटा, तू दुखी लग रहा है।
हाँ बाबा, स्कूल में पानी घुस गया है। हम नीचे नहीं बैठ पा रहे हैं, लेकिन हमारे पास डेस्क और कुर्सी खरीदने के भी पैसे नहीं है। हम क्या करें?
देख बेटा, जब कोई दिक्कत आए और हमारे पास कोई उपाय ना हो, तब जुगाड़ लगाना पड़ता है।
इसका मतलब हमें भी जुगाड़ लगाना पड़ेगा।
हाँ बेटा, खैर, लगता है इस बार थोड़ी ज़्यादा कमाई होगी। खेत में बहुत बड़े बड़े प्याज उगे हैं। चल मेरे साथ तुझे दिखाता हूँ।
बाबा बिट्टू को लेकर खेत में गए। बिट्टू के तो होश उड़ गए। उसने देखा खेत में उसके समान बड़े बड़े प्याज उगे हैं। ये देखते ही बिट्टू के दिमाग में एक आइडिया आया।
अरे, हम ये तो कर सकते हैं।
क्या बेटा?
हम प्याज के डेस्क और कुर्सी बना सकते हैं। प्याज भीग भी जाएगा तो कुछ नहीं होगा।
बिट्टू ने ये बात बाकी बच्चों को बताई। बच्चों की पढ़ाई के प्रति शिद्दत और चाह देखकर गाँव के लोग भी उनकी मदद करने के लिए आगे आए और सभी अपने अपने खेत से उन्हें प्याज देने लगे। और बच्चों ने प्याज से डेस्क और कुर्सी बना लिया और उन्हीं पर बैठकर पढ़ाई करने लगे और कुछ ही दिनों में वो स्कूल प्याज के स्कूल के नाम से फ़ेमस हो गया। मंत्री जी के पास ये खबर पहुँच गई।
क्या pyaaj ka school? गरीब गाँव के बच्चे प्याज के स्कूल में पढ़ रहे हैं, लेकिन उससे मुझे क्या?
अरे सर जरा सोचो वहाँ कितने सारे वोटर हैं। उनकी मदद करोगे तो उनका वोट आपको ही मिलेगा।
हाँ ये तूने अकलमंदी की बात की है सुरेश। चल उनकी मदद करते हैं।
मंत्री जी अगले दिन गाँव में चले आए। ये पहले कभी नहीं हुआ था। सभी बहुत खुश हुए। मंत्री जी pyaaj ka school देखकर बहुत प्रभावित हुए और बच्चों का टेस्ट लेने के बारे में सोचा। उन्होंने तुरंत उनका टेस्ट लिया और सारे बच्चे पास हो गए।
वाह बच्चों, मैं बहुत खुश हूँ तुम लोगों से। बहुत बढ़िया। आज तक गरीब गाँव के लोगों को सभी छोटी नज़र से देखते थे, लेकिन आज ऐसा नहीं होगा। मैं फंड दूँगा इस स्कूल को। बच्चे पढ़ेंगे तभी इन्हें नौकरी मिलेगी और ये सब गरीबी से मुक्त होंगे। हाँ।
मंत्री जी के आशीर्वाद से प्याज स्कूल कुछ ही दिनों में बहुत बड़ा स्कूल में बदल गया और वहाँ अच्छे टीचर आने लगे। अर्चना मिस उस स्कूल की प्रिंसिपल मैडम बन गई और उस स्कूल से निकलकर सभी बच्चे अच्छे कॉलेज में आए और उसके बाद सभी को अच्छी खासी नौकरी मिली। धीरे धीरे गरीब गाँव के सब लोग अमीर हो गए और गाँव का नाम गरीब गाँव से अमीर गाँव हो गया और सभी खुशी खुशी रहने लगे।
बाबा, आज आप चॉकलेट लाओगे ना? मुझे कितने दिनों से चॉकलेट खाने का दिल है।
हाँ बेटी, तू अपनी बहन का ख्याल रख, मैं आते वक्त तेरे लिए चॉकलेट लेके आऊँगा।
और माँ को भी साथ लेकर आइएगा ना?
मोहन इसका उत्तर नहीं दे पाया। उसकी आँखों में आँसू आ गए। दो महीने पहले अपनी दूसरी बेटी को जन्म देते हुए मोहन की बीवी सरला का देहांत हो गया था। राखी तब स्कूल गई हुई थी। स्कूल से लौटते वक्त राखी ने अपनी माँ के लिए एक चॉकलेट खरीदा था और घर आते ही उसने अपनी माँ को ढूंढना शुरू किया।
माँ, कहाँ हो आप? मैं आपके लिए चॉकलेट लेकर आई हूँ। आपके पेट में हमेशा दर्द होता है ना? चॉकलेट खाने के बाद सब कुछ ठीक हो जाएगा माँ।
लेकिन उसकी माँ तो घर में नहीं थी। राखी उसकी माँ को बहुत ढूँढने के बाद थक गई और उसने अपने पिता से पूछा,
बाबा, माँ कहाँ गई बाबा? माँ तो हर रोज यहीं पर मेरे लौटने का इंतज़ार करती है।
तेरी माँ अब यहाँ नहीं रहती है बेटी, तेरी माँ चली गई है, आसमान का तारा बन गई है।
आसमान का तारा बन गई है, लेकिन कैसे बाबा? आप माँ को लाओ ना, माँ के लिए मैं चॉकलेट लाई हूँ।
तेरी माँ को नहीं ला सकता बेटी, तेरी माँ बहुत दूर चली गई है।
ये सुनकर राखी सिसक सिसक कर रोने लगी।
नहीं बाबा, मुझे कुछ नहीं आता। मुझे मेरी माँ के पास ले चलो, नहीं तो माँ को यहाँ लाओ, मुझे कुछ नहीं पता।
राखी रोते हुए तड़प रही थी। मोहन से ये देखा नहीं गया। उसने कहा,
ठीक है बेटी, रो मत, मैं तेरी माँ को लेकर आऊँगा। लेकिन ये देख, तेरी माँ तेरे लिए क्या छोड़कर गई है। यह है तेरी बहन।
मेरी बहन, नाम क्या है इसका?
इसका नाम गुड्डी है बेटी।
गुड्डी, मेरी बहन, आजा मेरे पास आ बहन, मैं तेरा अच्छे से ख्याल रखूँगी।
राखी गुड्डी को लेकर मगन हो गई, लेकिन हर रोज जब मोहन काम पर निकलता तब राखी कहती थी,
बाबा मेरे लिए चॉकलेट लाएँगे ना, और माँ को भी आज ले आइएगा ना।
मोहन हर रोज राखी की माँ को वापस लाने का वादा करके जाता था और लौटकर राखी से कहता था,
अब तुम्हारी माँ आज नहीं आई बेटी, वो काम में व्यस्त है, वो कल ज़रूर आएगी।
ऐसे ही चल रहा था। पत्नी के मरने के बाद मोहन भी उदास उदास रहता था, जिसकी वजह से काम भी ठीक से नहीं कर पाता था और उसे पैसे कम मिलते थे। वो राखी के लिए चॉकलेट भी नहीं खरीद पाता था। राखी हर रोज स्कूल ड्रेस पहनकर स्कूल जाती थी, लेकिन उसके स्कूल के कपड़े फट चुके थे।
बाबा मेरा स्कूल ड्रेस फट गया है, मुझे नया ड्रेस खरीद के दो ना।
अभी पैसे नहीं है बेटी, कुछ और दिन चला ले, उसके बाद मैं तुझे पक्का नया स्कूल ड्रेस ला के दूँगा।
राखी अपनी नवजात बहन गुड्डी को लेकर ही स्कूल जाती थी, क्योंकि घर में गुड्डी का ख्याल रखने वाला कोई नहीं था। इसीलिए स्कूल के बच्चे राखी को चिढ़ाने लगे।
राखी, फटे हुए कपड़े पहनकर क्यों आई है? वो भी अपनी बहन को लेके।
ये कोई प्लेग्राउंड है क्या? हम यहाँ पढ़ने आते हैं।
मैं भी यहाँ पढ़ने ही आई हूँ, लेकिन मेरे घर में इसका ख्याल रखने वाला कोई नहीं है। मेरी माँ बहुत दूर चली गई है।
क्या तेरी माँ तुझे छोड़कर चली गई?
वो भी बहुत दूर।
<laughs> सभी सुनो, राखी की माँ राखी को छोड़कर चली गई है। <laughs>
राखी कितनी बुरी लड़की है, उसकी माँ भी उसे छोड़कर चली गई। आज से हम राखी से बात नहीं करेंगे।
ये सब सुनकर राखी को दुख पहुँचने लगा, लेकिन वो क्या ही कर सकती थी। स्कूल से लौटकर वो रोने लगी।
माँ, आप क्यों चली गई मुझे छोड़कर? सभी मेरा मज़ाक उड़ाते हैं। लौट आओ ना माँ, मेरे पास लौट आओ ना। मैं कभी भी शरारत नहीं करूँगी, मैं चॉकलेट खाना भी छोड़ दूँगी। आप ही कहती थी ना कि चॉकलेट खाने से दांत पे कीड़े लग जाते हैं।
मैं प्रॉमिस करती हूँ माँ, मैं कभी भी चॉकलेट नहीं खाऊँगी। अब बस आप वापस आ जाओ।
मोहन कैसे राखी को समझाता कि उसकी माँ कभी भी उसके पास नहीं आएगी, लेकिन वो कहते हैं ना, मन में विश्वास हो तो कुछ भी हो सकता है। सच्चे प्यार के लिए तो मुर्दे भी ज़िंदा हो जाते हैं। एक दिन स्कूल में प्रिंसिपल ने राखी को बुलाया। राखी अपनी बहन को गोद में लेकर प्रिंसिपल के पास गई।
आप मुझे बुला रहे थे सर।
हाँ तुमने तीन महीने का फ़ीस नहीं भरा है। कब भरोगे?
बाबा ने कहा है और कुछ दिन का वक्त चाहिए।
मैं और ज़्यादा वक्त नहीं दे सकता। ऊपर से तुम अपनी बहन को भी साथ लेकर आती हो। सारे बच्चे तुमसे परेशान हैं। अगर ऐसे ही चलता रहा तो मैं तुम्हें स्कूल से निकाल दूँगा।
नहीं सर, मुझे स्कूल से मत निकालिए, मैं आपके पैर पड़ती हूँ।
ठीक है ठीक है। दो हफ़्ते के अंदर फ़ीस भर दो, नहीं तो हम तुम्हें स्कूल से निकाल देंगे।
राखी चिंता में पड़ गई। उसी दिन क्लास में टीचर ने कहा,
सुनो बच्चों, अगले हफ़्ते तुम लोगों का वर्क एजुकेशन का एक कंपटीशन है। तुम लोगों को घर से कुछ बना के लाना है। जो सबसे अच्छा चीज़ बनाएगा, उसे तीस हज़ार रुपए का इनाम मिलेगा। तुम में से कोई भी इस कंपटीशन में भाग ले सकता है।
तीस हज़ार रुपए, ये तो पूरे साल की स्कूल फ़ीस से भी ज़्यादा है।
राखी ने हिसाब लगा लिया और उसने कंपटीशन में अपना नाम लिखवा दिया। बच्चे उस पर हंसने लगे।
तू क्या बना के लाएगी राखी? तेरी तो स्कूल ड्रेस भी फटी हुई है। <laughs>
राखी को गुस्सा आया और उसने कह दिया,
देखना, मैं तो चॉकलेट का गाउन बनाकर लाऊँगी और उसी गाउन को पहन कर भी आऊँगी।
ये सुनकर बच्चे और भी हंसने लगे। राखी गुस्सा होकर घर चली आई। शाम को मोहन भी घर आया। राखी ने मोहन से कहा,
बाबा, मुझे ना चॉकलेट का गाउन बनाना है, मुझे दस किलो चॉकलेट चाहिए।
बेटी, अभी चॉकलेट तो दूर की बात है, हम आटा भी नहीं खरीद सकते।
क्यों बाबा, क्या हुआ?
मुझे आज मालिक ने नौकरी से निकाल दिया है बेटी।
क्या? लेकिन क्यों?
मोहन उदास उदास सा रहता था और किसी भी फैक्ट्री में उदास नौकर की कोई जगह नहीं है, इसीलिए मालिक ने मोहन को निकाल दिया था। राखी का चॉकलेट गाउन बनाने का सपना मिट्टी में मिल गया। वो रात को अपनी बहन को सुलाकर घर के बाहर अपनी माँ की याद में रोने लगी।
माँ, मैं हार जाऊँगी माँ, मैं चॉकलेट गाउन नहीं बना पाऊँगी, मुझे तीस हज़ार रुपए भी नहीं मिलेंगे, मैं स्कूल की फ़ीस भी नहीं भर पाऊँगी, मैं पढ़ाई भी नहीं कर पाऊँगी। <laughs> ऐसे ज़िंदा रहने का क्या फ़ायदा माँ, क्या फ़ायदा।
पूरी रात राखी रोती रही। अगले दिन वो स्कूल नहीं गई। बच्चे आपस में बातें करने लगे।
राखी तो आज स्कूल ही नहीं आई।
<laughs> लगता है उसकी फट गई फट्टू। <laughs>
हाँ बड़ी आई चॉकलेट का गाउन बनाने वाली, फट्टू कहीं की।
चॉकलेट का गाउन कोई बना नहीं सकता, राखी तो बस फेंकती रहती है।
इसी तरह राखी को लेकर हँसी मज़ाक होता रहा। उधर राखी हर रात माँ को याद करके रोती रही। मोहन काम पर नहीं जा रहा था। घर में बचे खुचे पैसे भी खत्म हो रहे थे। दूध खरीदने का पैसा नहीं था।
गुड्डी भूख के मारे रो रही थी। कंपटीशन पास आ रहा था। अगले दिन स्कूल में कंपटीशन था। राखी के पास चॉकलेट का गाउन तो छोड़ो, फटे कपड़े के अलावा और कुछ भी नहीं था। रात को वो रोज की तरह अपनी माँ को याद करके रो रही थी।
माँ, अब सब कुछ खत्म हो गया है। मैं हार मान रही हूँ माँ। ज़िंदगी की रेस में मैं हार गई। आप कहाँ हो? आप आती क्यों नहीं? मैं अपनी हार स्वीकार कर लेती हूँ माँ।
लेकिन तभी कहीं से एक आवाज़ आई, नहीं बेटी, मेरी बेटी हार नहीं सकती। राखी चौंक गई, माँ, कहाँ हो आप? तभी सरला की आत्मा राखी के सामने आई, बेटी, मैं आसमान का तारा बन गई हूँ। मैं आसमान से सब कुछ देख रही थी। आज मुझसे तेरा दुख देखा नहीं गया, इसलिए मैं तेरे पास आई हूँ। मैं तुझे एक चॉकलेट गाउन देती हूँ, इसका चॉकलेट कभी नहीं पिघलेगा। सरला ने अपनी जादुई शक्ति से राखी को एक चॉकलेट गाउन दिया। राखी खुश होकर अपनी माँ के गले लग गई। अगले दिन वो चॉकलेट का गाउन पहनकर ही स्कूल में गई और सभी के होश उड़ गए।
अरे, ये तो सच में चॉकलेट का गाउन बना कर लाई। वाह राखी, तेरा जवाब नहीं।
राखी के दुश्मन अब उसके दोस्त बन गए। राखी ने कंपटीशन के तीस हज़ार रुपए जीत लिए और स्कूल की पूरे साल की फ़ीस भर दी। सभी राखी की फ़ोटो खींचने लगे। उसमें से एक फ़ोटो वायरल हो गया और उससे चॉकलेट गाउन को खरीदने के लिए अफरा तफरी मच गई। करोड़ों रुपए में राखी ने उस चॉकलेट गाउन को बेचा और उसके बाद से उसकी सारी प्रॉब्लम खत्म हो गई और वो अपनी बहन और पिता के साथ खुशी खुशी रहने लगी।